भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला एक दिवसीय मुकाबला खेला जा रहा है। आपको बता दें, इस मुकाबले में भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। आज भी टीम इंडिया के लिए शुरुआत बेहतर हुई, जहां शुभमन गिल और रोहित शर्मा के बीच पहले विकेट के लिए 60 रनों की साझेदारी हुई, जिसमें रोहित शर्मा ने 34 रनों का योगदान दिया। लेकिन आज एक बार फिर से कप्तान सेट होने के बाद अपना विकेट थ्रो करके चले गए। अड़तीस गेंदों का सामना करते हुए रोहित शर्मा ने 34 रनों की छोटी लेकिन महत्वपूर्ण पारी खेली। इस दौरान कप्तान ने चार चौके और दो छक्के लगाए। लेकिन इसी के साथ अब रोहित शर्मा ने भारतीय पूर्व कप्तान और दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज ms धोनी का एक बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। रोहित शर्मा को यूं तो हिटमैन कहा जाता है और उन्हें सिक्सर किंग के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि रोहित शर्मा ने एक बार फिर से इन दोनों नामों को बरकरार रखा है, क्योंकि भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने पूर्व कप्तान ms धोनी का छक्कों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। आपको बता दें कि भारत में वनडे खेलते हुए रोहित शर्मा के नाम अब सबसे ज़्यादा छक्के हैं। 238 मुकाबले खेलते हुए रोहित शर्मा ने भारत में कुल 125 छक्के लगाए हैं। ms धोनी की बात करें तो बल्लेबाज के नाम साढ़े तीन सौ वनडे मुकाबलों में कुल 123 छक्के हैं। रोहित शर्मा ने एक बार फिर से छक्कों के मामले में नया कीर्तिमान दर्ज किया है। आपको बता दें कि रोहित शर्मा सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले दूसरे बल्लेबाज हैं। रोहित शर्मा इस वक्त सिर्फ यूनिवर्स बॉस क्रिस गेल से ही पीछे हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी रोहित शर्मा का दमखम छक्कों के मामले में देखने को मिला है, लेकिन शायद कप्तान आज अपनी पारी को बेहतर कर सकते थे, लेकिन एक बार फिर से खराब शॉट खेलकर बल्लेबाज अपना विकेट गंवा बैठे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।